आइए आज बात करते हैं एक common condition gall bladder stone के बारे में। गाल ब्लैडर, जिसे हम पित्त की थैली भी बोलते हैं, ये हमारे शरीर का एक ऑर्गन है जो राइट साइड में होता है और ये लीवर के नीचे होता है। लीवर का काम है हमारे शरीर में बाइल या पित्त को बनाना। जब हम खाना खाते हैं, ये यही बाइल या पित्त हमारे खाने को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। आमतौर पर ये बाइल गाल ब्लैडर में स्टोर होता है। जब मरीज खाना खाता है, गाल ब्लैडर बाइल को रिलीज़ कर देता है और ये खाने को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। कई बार कुछ मरीजों को गाल ब्लैडर में स्टोन बन जाते हैं। ये स्टोन या तो साइलेंट हो सकते हैं या फिर ये कुछ दिक्कतें भी कर सकते हैं। गाल ब्लैडर के स्टोन होने से मरीज को पेट के ऊपरी हिस्से में काफ़ी सीवियर पेन हो सकता है और ये पेन शरीर के राइट साइड में भी जा सकता है। इसके अलावा कुछ मरीजों को उल्टियाँ भी लग जाती हैं। आमतौर पर यह पेन चार से छः घंटे चलता है, उसके बाद खुद ब खुद ठीक हो जाता है और कुछ मरीजों में इस पेन की ड्यूरेशन काफ़ी लंबी भी हो सकती है। Gall bladderstone का दूसरा सिम्टम है पीलिया हो जाना। कई बार यह स्टोन स्लिप हो जाता है और पित्त की नली में चला जाता है और लीवर के पित्त के फ्लो को यह स्टोन रोक देता है, जिससे मरीज को पीलिया हो सकता है, साथ में बुखार भी आ सकता है। Gallbladderstone से कुछ मरीजों को पेनक्रियाटाइटिस भी हो सकता है। पेनक्रियाज एक ग्लैंड है जो एंजाइम बनाती है खाने को डाइजेस्ट करने के लिए। कई बार gallbladderstone पेनक्रियाज की नली को ब्लॉक कर देता है। इससे मरीज को सीवियर कॉम्प्लिकेशन acutapancreatitis हो जाती है, जो कि जानलेवा भी हो सकती है। कुछ मरीजों में गॉल ब्लैडर में बड़े बड़े स्टोन होते हैं। स्टोन का साइज अगर दो सेंटीमीटर से ज़्यादा है तो ऐसे मरीजों को गाल ब्लैडर में पोलिप या cancer भी बन सकता है। अब एक विषय है कि gallbladderstone क्यों बनते हैं, तो इसका कोई क्लियर आंसर नहीं है, परंतु ये देखा गया है उम्र बढ़ने के साथ gallbladderstone बनने की संभावना ज़्यादा होती है और महिलाओं में ये संभावना ज़्यादा होती है और प्रेगनेंसी के दौरान भी स्टोन बनने की संभावना ज़्यादा होती है और यदि वेट ज़्यादा है तो ऐसे मरीजों को भी स्टोन बनने की संभावना ज़्यादा होती है। और एक रिस्क फैक्टर है वेस्टर्न डाइट। अगर डाइट के अंदर कैलोरी ज़्यादा है, फैट ज़्यादा है और फाइबर कम है तो ऐसे मरीजों को भी gallbladderstone बनने की संभावना होती है। यदि आपको गॉल ब्लैडर में स्टोन को अवॉइड करना है तो कैलोरी इंटेक कम करें और ज़्यादा फाइबर खाएं। ज़्यादा फाइबर का मतलब है कि आप ज़्यादा सब्जियां खाएं और फ्रूट ज़्यादा लें ताकि गॉल ब्लैडर में स्टोन बनने की संभावना कम हो।
इसके अलावा यदि किसी का रैपिड वेट लॉस हुआ है, जैसे कि कई बार हम बेरियाट्रिक सर्जरी करवाते हैं, कुछ लोग बहुत ज़्यादा ओबीस होते हैं, ऐसे मरीजों में सर्जरी की सलाह देते हैं और सर्जरी के बाद रैपिड वेट लॉस हो सकता है, ऐसे मरीजों में भी gallbladderstone बनने की संभावना होती है। आइए अब जानते हैं कि हम gallbladderstone को कैसे डायग्नोस कर सकते हैं। gallbladderstone को डायग्नोस करना बहुत ही आसान है। इसके लिए हमें बहुत ही बेसिक टेस्ट करना होता है जिसे हम ultrasound बोलते हैं। इसके दौरान हम एक प्रोब को बाहर से टच करते हैं, गॉल ब्लैडर को स्टडी करते हैं। ultrasound से हम gallbladderstone को आसानी से डायग्नोस कर सकते हैं। यदि गॉल ब्लैडर में स्टोन छोटा है, इसका साइज तीन एम एम से कम है, ऐसे मरीजों में हम एक स्पेशल टेस्ट एंडोस्कोपिक ultrasound करते हैं। जैसा कि क्लियर है, एंडोस्कोपिक ultrasound यानी एंडोस्कोप के थ्रू ultrasound करना। इस टेस्ट के दौरान हम मुंह से एक एंडोस्कोप डालते हैं, उसी एंडोस्कोप के ऊपर एक छोटा सा ultrasound लगा होता है जिससे हम गॉल ब्लैडर को स्टडी करते हैं और गॉल ब्लैडर के छोटे स्टोन को डायग्नोस करते हैं। अब अगला प्रश्न है कि हम gallbladderstone को कैसे ट्रीट करते हैं। यदि मरीज को acute pancreatitis है, ऐसे मरीजों को हम एडमिट करते हैं, पहले पैनक्रियाटाइटिस को कंट्रोल करते हैं, उसके बाद gallbladderstone का इलाज करते हैं। और यदि मरीज को पीलिया है तो इसका मतलब है कि पित्त की नली में स्टोन आ गया है, तो पहले हम पित्त की नली के स्टोन को ERCP से निकालते हैं। ERCP एक एंडोस्कोपिक टेक्निक है जिसके दौरान हम पित्त की नली के स्टोन को निकालते हैं और पीलिया को ठीक करते हैं और उसके बाद gallbladderstone का इलाज करते हैं। और यदि मरीज को सिर्फ दर्द है और पीलिया नहीं है या acute pancreatitis नहीं है, ऐसे मरीजों को हम सर्जरी की सलाह देते हैं। बहुत से मरीज पूछते हैं क्या gallbladderstone को हम दवाइयों से ठीक कर सकते हैं, तो इसका आंसर है नहीं। आज की डेट में जो स्टैंडर्ड treatment है gallbladderstone का वो सर्जरी है। सर्जरी के दौरान हम पूरा गॉल ब्लैडर निकालते हैं। कुछ ऐसे मरीज होते हैं जिनको गॉल ब्लैडर में स्टोन है परंतु सिम्टम नहीं है। ऐसे मरीज पूछते हैं कि क्या उनको गॉल ब्लैडर का ऑपरेशन करवाना चाहिए, तो इसके दो आंसर हैं। यदि मरीज का प्रोफेशन ऐसा है कि उसको इमरजेंसी में मेडिकल हेल्प मिलना मुश्किल है, जैसे कि पायलट्स, या फिर यदि मरीज ऐसी जगह पे रहता है जहाँ मेडिकल सुविधाएं उपलब्ध नहीं है, जैसे मरीज किसी दूर दराज के गांव में रहता है, तो हम ऐसे मरीजों को सलाह देते हैं कि अपना ऑपरेशन करवा लें, चाहे gallbladderstone के सिम्टम है या ना हो। दूसरी तरफ अगर मरीज़ के पास मेडिकल सुविधाएं उपलब्ध हैं और स्टोन साइलेंट है, ऐसे मरीज ऑपरेशन को अवॉइड भी कर सकते हैं और पेन होने पर अपना ऑपरेशन करवा सकते हैं। और यदि मरीज को चिंता है कि कहीं सिम्टम ना हो जाए तो ऐसे मरीज भी प्रोफाइलेक्टिक अपना ऑपरेशन करवा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। यदि किसी को भी gall bladderstone को लेकर डाउट्स है तो हमें मिल सकता है। Thank you.